प्रभारी मंत्री ने ली जिला अधिकारियों की बैठक, दिए आवश्यक निर्देश, जनसुनवाई में सुनी समस्याएं। स्वायत्त शासन विभाग के मंत्री एवं जिले के प्रभारी मंत्री झाबर सिंह खर्रा शुक्रवार को जिला परिषद सभागार में जिला स्तरीय अधिकारियों की समीक्षा बैठक ली। बैठक में उन्होंने जिले के प्रमुख विभागों के अधिकारियों की बैठक ली। बैठक के बाद प्रभारी मंत्री ने जनसुनवाई कर लोगों की समस्याएं सुनी तथा संबंधित अधिकारियों को निर्धारित समयावधि में निस्तारण के बारे में निर्देश दिए। बैठक में प्रभारी मंत्री ने कहा कि अधिकारी फील्ड में रहकर स्वयं के विभाग से संबंधित योजनाओं व कार्यों की लगातार मॉनिटर करें एवं आमजन की शिकायतों का त्वरित रूप से निस्तारण करें। उन्होंने कहा कि पाली जिला हर क्षेत्र में अव्वल रहा है तथा प्रदेश में पाली जिले की अलग ही पहचान है। उन्होंने मौसमी बीमारियों की रोकथाम के लिए चिकित्सा विभाग को सजग एवं सतर्क रहकर कार्य करने के निर्देश दिए। उन्होंने कहा कि शुद्ध आहार मिलावट पर वार अभियान में तेजी लाने के निर्देश दिए। बैठक में जिला कलेक्टर एलएन मंत्री ने प्रभारी मंत्री को जिले की वर्तमान स्थिति के बारे में अवगत कराया। उन्होंने जिला परिषद एसीओ नंदकिशोर राजौरा से मनरेगा व ग्रामीण क्षेत्रों के कार्यों के बारे में फीडबैक लिया। उन्होंने आगामी पौधारोपण अभियान के लक्ष्यों की जानकारी ली एवं अभियान की सफल क्रियान्विति के निर्देश दिए। यूआईटी सचिव डॉक्टर पूजा सक्सेना ने यूआईटी के प्रगति के बारे में अवगत कराया। बैठक में सीएमएचओ डॉक्टर विकास मारवाल ने जिले में चिकित्सा व्यवस्थाओं के बारे में जानकारी दी तथा मौसमी बीमारियों की रोकथाम के लिए की गई व्यवस्थाओं के बारे में जानकारी दी। उन्होंने पेयजल विभाग के अधिकारी से जिले के पेयजल आपूर्ति एवं मांग के बारे में फीडबैक लिया। उन्होंने कहा कि जिले के शहर सहित ग्रामीण क्षेत्रों में भी निरंतर अंतराल में आपूर्ति हो। प्रभारी मंत्री ने पीडब्ल्यूडी से जिले में सड़कों की स्थिति की जानकारी ली। उन्होंने निर्देश दिए कि बारिश के मौसम में दुर्घटना से बचाव के लिए खड्डे को पैचवर्क कर रिपेयर करें। उन्होंने खनन विभाग के अधिकारियों को अवैध खनन एवं परिवहन को सख्ती से रोकने के निर्देश दिए। शिक्षा विभाग की समीक्षा करते हुए अधिकारियों से कहा कि जिले में सभी विद्यालयों में प्रवेशोत्सव को सफल बनाने के निर्देश दिए। पशुपालन विभाग के संयुक्त निदेशक ने जिले में पशुओं के लिए आवश्यक दवाएं, डॉक्टर, स्टाफ इत्यादि की जानकारी लेते हुए कहा कि जिले की गौशालाओं में चारे, पानी की उपलब्धता पर्याप्त रखे। इसी प्रकार राजस्व विभाग के अधिकारियों की बैठक लेकर जिले में राजस्व की स्थिति की जानकारी ली एवं कहा कि राजस्व से जुड़े लंबित विभिन्न प्रकरणों का जल्द से जल्द निस्तारण करें। इसके अतिरिक्त उन्होंने श्रम, रिको, कृषि, वन, पुलिस सहित समस्त विभागों के कार्यों की समीक्षा कर आवश्यक दिशा निर्देश दिए। उन्होंने अधिकारियों को निर्देशित किया कि सभी अधिकारी फील्ड में रहकर स्वयं के विभाग से संबंधित योजनाओं व कार्यों की लगातार मॉनिटर करें एवं आमजन की शिकायतों का त्वरित रूप से निस्तारण करें। बैठक में विधायक केसाराम, संभागीय आयुक्त डॉक्टर प्रतिभा सिंह, जिला कलेक्टर एलएन मंत्री, SP Chunaram Jat, ADM ceiling Bhawani Singh Panwar, UIT सचिव doctor Pooja Saxena, CMHO doctor Vikas Marwal, medical college की प्रिंसिपल डॉक्टर अरुणा सोलंकी, बानगढ़ अस्पताल के अधीक्षक डॉक्टर पीसी व्यास सहित अन्य वरिष्ठ अधिकारी मौजूद रहे। जनसुनवाई कर सुनी समस्याएं। बैठक के पश्चात प्रभारी मंत्री ने जिला परिषद सभागार में जनसुनवाई के दौरान लोगों की समस्याओं को सुना तथा संबंधित विभाग के अधिकारियों को समस्या के निराकरण के निर्देश दिए।
इस मौके पर पशुपालन मंत्री जोराराम कुमावत भी उपस्थित रहे। योजक चिन्ह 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 योजक चिन्ह।